आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
The question here is Indigofera belongs to the family. हमें family बतानी है कि Indigofera किस family से बिलोंग करता है। Option A is Malvaceae, B is Fabaceae, C is Brassicaceae and D is Solanaceae. ठीक है, सो जो Indigofera है ये एक डाई होती है, ठीक है, और जब आप इसके फ्लावर को देखेंगे तो फ्लावर को देख के हमें पता चलता है कि इसके अंदर जो कैलिक्स है के वो फाइव हैं, ठीक है, इसके पास फाइव सेपल्स होते हैं एंड वो भी फ्यूज्ड हैं। दूसरी बात, इसके पास जो कोरोला है दैट इज पेटल्स, वो वेक्सिलरी एस्टिवेशन में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। वेक्सिलरी एस्टिवेशन मतलब इसके पास एक स्टैंडर्ड होगा, दो कील होंगे एंड दो विंग्स होंगे, पेटल्स, एंड इसके मतलब फ्लावर को देख के ही हमें पता लग जाएगा कि ये कौन सी family से बिलोंग करता है, ठीक है। तो जो सोलेनेसी family, जो फेबिसी family है उस family से ये बिलोंग करता है, क्योंकि फेबिसी family का जो फ्लोरल फॉर्मूला है इज लाइक दिस। सो इस फ्लोरल फॉर्मूला से हमें क्या-क्या पता चल रहा है कि एक तो ये एक्टिनोमॉर्फ, एक तो जाइगोमॉर्फिक है। जाइगोमॉर्फिक का मतलब है कि बायलेटरल सिमेट्री है, ठीक है। दूसरी बात बाइसेक्सुअल है, और ये तो मैंने आपको बता ही दिया था कि इसके पास सेपल्स फाइव होते हैं, फ्यूज्ड होते हैं, एंड कोरोला जो है उसमें वेक्सिलरी एस्टिवेशन है। एंड्रोएशियम जो है यानी कि स्टेमेन्स जो है डाइएडेल्फिस है। डाइएडेल्फिस मतलब दो बंचेस प्रेजेंट है नाइन प्लस वन के उसमें, एंड जो ओवरी है वो सुपीरियर है एंड मोनोकार्पेलरी है, ठीक है। सो हम कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, अगर हमें इंडिगो का फ्लावर दे दिया, Indigofera का, तो हम उसमें कैलिक्स और कोरोला को काउंट कर सकते हैं, उसकी एस्टिवेशन देख सकते हैं, ओवरीज देख सकते हैं, एंड then हम उसको बता सकते हैं कि from which family it is belonging. So Fabaceae family जो है उसमें से Indigofera बिलोंग करता है। So option B is correct, therefore answer of this question is option B.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।